अब तक हमने देखा कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में फिल्मों को प्रमोट करने के लिए स्टार्स शहर शहर जाते हैं, इंटरव्यूज देते हैं, पब्लिक के बीच जाकर प्रमोशंस करते हैं। लेकिन बात करें Prabhas, Deepika Padukone, Amitabh Bachchan starring film Kalki की, तो इस film का Promotion अलग तरह से हो रहा है। इस film के Promotion के लिए स्टार्स को कहीं भी नहीं जाना पड़ रहा है, क्योंकि film का एक दूसरा कैरेक्टर है वो सभी शहरों में घूमेगा और ये कैरेक्टर इस film का सबसे बड़ा अट्रैक्शन है। अब तक इस तरह की चीजें हमने हॉलीवुड की फिल्मों में देखी थी, जैसे कि ट्रांसफॉर्मर्स में, लेकिन हिंदी film में पहली बार ऐसा नजर आने जा रहा है। आपको बता दें कि कल्कि के लिए एक स्पेशल कार डिजाइन की गई है। ये कार फ्यूचरिस्टिक कार है। एआई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इस कार में किया गया है और इस कार को नाम दिया गया है बुज्जी। बुज्जी को बनाया है महिंद्रा मोटर्स ने। तीन पहिए वाली इस कार ने सभी का ध्यान खींचा। हाल ही में कल्कि के लिए जब एक इवेंट रखा गया था तो प्रभास इसी कार में बैठकर आए और सभी की आंखें बुज्जी पर टिकी की टिकी रह गई। अब कहा जा रहा है कि कल्कि का Promotion करने के लिए बुज्जी निकल चुकी है। बुज्जी कार जो है वो शहर शहर घूमने वाली है। कोयम्बटूर से ये कार निकली है और अब पूरे देश का वो भ्रमण करेगी। इस दौरान मुंबई, दिल्ली के अलावा जयपुर, आगरा, इंदौर, अहमदाबाद, कानपुर, इन सभी शहरों में बुज्जी जाएगी और बुज्जी के पिक्चर्स और video सोशल मीडिया पर अभी से ही वायरल हो रहे हैं, क्योंकि जिस शहर में बुज्जी कार जा रही है लोग उसके साथ फोटोज क्लिक करवा रहे हैं, उसकी वीडियोस ले रहे हैं। पब्लिक में एक अलग ही एक्साइटमेंट देखने को मिला है और कह सकते हैं कि अगर स्टार वैल्यू इस film में कम पड़ गई तो बुज्जी लोगों को थिएटर्स में जरूर खींचने वाली है। आपको बता दें कि इन दिनों फिल्मों में इस तरह की चीजों का इस्तेमाल किया जा रहा है ऑडियंस को अट्रैक्ट करने के लिए। रणबीर कपूर की एनिमल में भी एक गोलियों से ग्रस्त गाड़ी को तैयार किया गया था और इस गाड़ी के लिए 15 मिनट का सीक्वेंस film में रखा गया था और अब प्रभास की कल्कि में बुज्जी का इस्तेमाल किया जा रहा है।